Hi student, teach for class eight. हम विप्रा आज हिंदी व्याकरण में लेसन सेवन की रीडिंग करेंगे और इसके एक्सरसाइज को देखेंगे। विलोम शब्द जिसे हम विपरीतार्थक शब्द भी कहते हैं। विलोम शब्द भी बच्चों आप लोग अच्छी तरह से जानते हो कि जो उल्टा अर्थ देता है उसे विलोम शब्द कहते हैं। विपरीत अर्थ देने वाले शब्द को विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। अब देखो बुक में आपके दिया गया है, इन सब विलोम शब्दों को आप अच्छे से पढ़ लेना। इसमें मुझे ऐसा नहीं लगता कि मुझे कुछ बहुत ज़्यादा बताने की ज़रूरत है या इतना ज़्यादा पढ़ाने की है। आगमन का गमन होगा, अपराधी का निरपराध होगा, आदान का प्रदान होगा, आवरण का अनावरण होगा, आयात का निर्यात होगा। इस तरह से बच्चों आप पूरे विलोम शब्द को अच्छे से पढ़ लेना। जैसे अवनत का उन्नत है, गद्य का पद्य है, इहलोक का परलोक है, इस तरह से। अब देखो यहाँ भी दिया गया है, पराधीन स्वाधीन, जागरण निद्रा, राजा रंग, तुच्छ महान, तरल ठोस, लिखित मौखिक। तो इस तरह से बच्चों आप लोग पढ़ लेना, इसकी रीडिंग कर लेना। आइए हम इसके एक्सरसाइज को देखते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। विपरीत अर्थ देने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? विपरीतार्थक। पहला क्वेश्चन आंसर हमारा सही, पहला ऑप्शन सही होता है। दूसरा क्वेश्चन है, अग्रज शब्द का विलोम शब्द अनुज होगा। इसमें भी पहला ही ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों के ऐसे वाक्य बनाइए जिन जिनमें विपरीत अर्थ वाले शब्दों का प्रयोग हो। उदाहरण देखिए, जैसे आज से मैंने पढ़ाई करना आरंभ कर दिया है, आज से मैंने पढ़ाई का अंत कर दिया है। इसी प्रकार से है, देखो उद्यमी का मैं बहुत उद्यमी हूँ, मैं बहुत आलसी हूँ। निरर्थक में राम हमेशा निरर्थक काम करता रहता है, राम हमेशा सार्थक काम करता रहता है। ग्राह्य, श्याम गुणों को का ग्राह करता है, श्याम गुणों को अग्राह या त्याज्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंगीन शब्दों के विलोम शब्दों से रिक्त स्थानों को भरकर लिखिए, अपूर्ण वाक्य को पूरा कीजिए। परीक्षा में के दिनों में अधिकांशतः सभी बच्चे उपस्थित होते हैं, बहुत कम ऐसे होते हैं जो अनुपस्थित हों। नचिकेता के पिता बहुत कंजूस व्यक्ति थे, नचिकेता कर्ण की भांति दानी था। हम लोगों के गुणों को दे हमें लोगों के गुणों को देखना चाहिए, दोष अवगुण को नहीं। समुद्र मंथन के समय देवताओं को विष की प्राप्ति हुई और राक्षसों को अमृत की। तो बच्चों इस तरह से हमारा लेसन सेवन भी सॉरी हाँ लेसन सेवन भी कंप्लीट होता है। आप इसे अपनी बुक को कंप्लीट कर लेना क्योंकि आपके पेपर के लिए ये ज़रूरी है। नेक्स्ट लेसन के साथ हम फिर मिलेंगे। Thank you.